देश के तेरह राज्यों में तीन लोकसभा और उनतीस विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव के नतीजे। रुझानों में अब तक एन डी ए को चौदह, कांग्रेस को सात और अन्य के खाते में आठ सीटें सीटें। हिमाचल प्रदेश की मंडी, एम पी की खंडवा और दादर नागर हवेली लोकसभा सीट के नतीजे। रुझानों में अब तक मंडी से कांग्रेस, खंडवा से बी जे पी और दादर नागर हवेली से शिवसेना आगे। बिहार में तारापुर और कुशेश्वर स्थान विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर। रुझानों में कुशेश्वर स्थान सीट पर जे डी यू और तारापुर में आर जे डी आगे। मध्य प्रदेश की जोबट, रेंगांव और पृथ्वीपुर सीट पर काउंटिंग जारी। रुझानों में अभी तक दो सीटों पर बी जे पी आगे, रेंगांव में कांग्रेस आगे। पश्चिम बंगाल की चार सीटों पर नतीजों के लिए वोटों की गिनती जारी। रुझान में सभी सीटों पर टी एम सी आगे। दिनहाटा में टी एम सी के उदयन गुहा एक लाख तिरसठ हजार वोटों से जीते। असम के गुसाईगांव, भवानीपुर, तामुलपुर, मरियानी और थोवरा विधानसभा सीटों पर वोटों की गिनती। रुझान में सभी सीटों पर एन डी ए आगे। हिमाचल की अर्की, फतेहपुर और जुब्बल कोटखाई विधानसभा सीट पर उपचुनावों के नतीजे। रुझानों में अब तक एक सीट पर बी जे पी, दो पर कांग्रेस आगे। राजस्थान के वल्लभनगर और धरियावाड़ विधानसभा चुनाव के वोटों की गिनती। रुझानों में दोनों सीटों पर कांग्रेस आगे। आंध्र प्रदेश की बदवेल और तेलंगाना के हुजूराबाद में नतीजे। अब तक के रुझानों में हुजूराबाद में बी जे पी आगे। आंध्र प्रदेश के बदवेल से जगनमोहन रेड्डी की वाई एस आर सी पी आगे। कर्नाटक के सिंगदी और हंगल पर उपचुनाव के नतीजे। रुझानों में सिंगदी से बी जे पी और हंगल से कांग्रेस आगे। हरियाणा की ऐलानाबाद विधानसभा सीट पर उपचुनाव के नतीजे। I N L D के अभय चौटाला साढ़े छह हजार से ज्यादा वोटों से आगे। मतगणना से ठीक पहले तेजस्वी यादव का सरकार पर हमला। पदाधिकारी का वीडियो वायरल कर लगाया धांधली का आरोप। कहा, जे डी यू प्रत्याशी के लिए वोट मांगने वाले को जिम्मा, लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं नीतीश।
पंजाब के सी एम चरणजीत सिंह चन्नी और नवजोत सिंह सिद्धू ने देहरादून में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हरीश रावत से की मुलाकात। केदारनाथ धाम जाएंगे सिद्धू और चन्नी। हरीश रावत ने कहा, पंजाब कांग्रेस में कोई झगड़ा नहीं है, चुनाव में जीतेगी कांग्रेस। चुनाव से पहले पंजाब में कांग्रेस की चन्नी सरकार का बड़ा ऐलान, सात किलोवाट तक के कनेक्शन वालों को प्रति यूनिट तीन रुपए सस्ती मिलेगी बिजली। कर्मचारियों का डी ए ग्यारह प्रतिशत बढ़ाने का फैसला। चंडीगढ़ के एक कार्यक्रम में सिद्धू ने बिना नाम लिए चन्नी सरकार पर साधा निशाना। कहा, पौने पांच साल में किसी ने नहीं पूछा, अब आखिरी दो महीने में ये भी लो वो भी लो।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।